दबंगो ने फाइरिंग कर दहशत फेलाई उसके बाद बनी खुटिया में लगाई आग उतर प्रदेश के मैनपूरी में सुरक्षित नहीं है दलित परिवार दबंगो ने पहले फायरिंग कर दहशत पहलाई फिर घर में लगाई आग घर में दहशत का माहौल देखने को मिल रहा है पूरा मामला धाना भोंगाओं के ग्राम जलालपुर में सोमवार की रातरी साथ बजे के करीब बंटु टिंकू बीटू कुत्र लालमन बदीपकुत्र वीरेश कुमार ने अहिवरंड सिंग कठेरिया पुत्र श्रीराम के घर पर फायरिंग कर दी जिससे पूरा परिवार दहसत में आ गया और अफरात अफरी का माहौल देखने को मिल रहा है परिवार वाले कुछ समझ पाते तब तक उत लोगों ने घर में आग लगा दी जिससे घर में रखा गे हूँ गग्या, चाड़ पाई, घरेलू सामान जलकर राक हो गया 26 तारीक की रात्रे में बंटू ने शराब के निशे में अहिवरंड से कहा सुनी हो गई थी उसे की रंजिश में इस खटना को अंजाम दिया है जिसकी सूचना एक सो नंबर को दी उसके बाद फायर विग्रण ने मौके पर पहुँच कर आग पर कभू पाया ठाना पुलिस में मौके पर जाकर दबिश दी तब तक फारिंग वा आग लगाने बाले फरार होगे दबंगों के भैसे दलित परिवार बैभीत नजर आ रहा है समबादाता मैन पूरी नफीस अली जर डाद संब इन जडाद संब लुकलों एुच कर दोडिग्रिज डिन जड्दा कि पर फड्र पर दोड़ामा एक पारिंगों कि आप जड्र चाना पूरी से दोरा मैंस अरूझार, टुरह, प्राइब, छुर्सकेट सो जात वाद सेया ही और काली सो जात अरूँ डाली सरहीं के राद सुपरी जात अजया और काली से लिभाध MRS, प्राद से लिए भूग । लिए लग, प्राद बार काली से डाली से लिए झाल झाल